जैहिन, जैजोहार, मैं स्वपनिल तिवारी, चंदर अकेडमी के इस डिजिटिल प्लाइटफॉर्म में आप सभी का फिर सवागत करता हूँ दोस्तों, चंदर अकेडमी ओफलाइन कक्छाओं के साथ साथ आप यहां की ओनलाइन कक्छाओं भी जॉइन कर सकते हैं इन ओनलाइन कक्छाओं को घर बैठे हैं अपने मुबाइल पर आप रिकॉर्डेट या लाइब दोनों मोड में जॉइन कर सकते हैं हमारे ओनलाइन कोर्सेज के अंतरगत CGPSC प्रिलिम जिसकी वेडियो एक साल की है CGPSC में जिसकी वेडियो दो साल की है और CGVYAPAM की सभी परिक्छाओं के लिए एक सेपरेट कोर्स है जिसकी वेडियो एक साल की है इसके साथ ही इस वेलिडिटी के अंतरगत जितने भी ओफ-लाइन का च्छाओं में नए वेडियो लेक्चर बनेंगे वो भी आपके कोर्स में एड़ कर दिये जाएंगे इसके अतरिक्त यदि आप कोई प्रिथक विशे जॉइन करना चाहते हैं जैसे Maths, Reasoning, Computer, 36 गड़ या कोई भी विशे है तो इसके कोर्से भी उपलब्द है तो ऑनलाइन कोर्स जॉइन करने के लिए जल से जल शंदरा एकेडमी ऑनलाइन क्लासे इस एपलिकेशन डाउनलोड कीजिए इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में उपलब्द है और अधिक जानकारी के लिए दिये गया नंबर में संपर्क चलिए चतिसगड़ आर्थिक सर्विक्षन की कक्छाओं को फिर से प्रारंब करते हैं CGPSC प्रारंबिक परिक्षा की त्यारी को और मजबूत बनाने के लिए चतिसगड़ आर्थिक सर्विक्षन दो हजार बाइस तेज की ये वीडियो सिरीज है इसमें हम MCQ तो देखी रहे हैं जिससे आप अपने डेटा को रिवाइस कर सकते हैं जो नए अभ्यारती हैं वो ये जान सकते हैं कि भई किस प्रकार के प्रशने पूछे जाते हैं साथ ही हम इसके अंतरगत हर डेटा की एक समरी भी देख रहे हैं तो 36 गड़ की राजकी आये से संबंदित हम डेटा देख रहे थे और 36 गड़ की राजकी आये के अंतरगत हमने 36 गड़ की आर्थिक वृद्धी दर का डेटा देखा था अब इसके अलावा हम चत्तितगड की राजिकी आय की अंतरगत उसके विभिन्न छेत्रों में आते हैं, जिसमें हम चलते हैं सबसे पहले प्रात्मिक छेत्र या कृषी छेत्र की अंतरगत, तो कल हम एक प्रकार का डेटा समझी चुके थे, ये सारे प्रशन हम पिछले वीडि जरूर देख, हम प्रशनों को देख रहे हैं, जिसमें हमने देखा था, पिछली क्लास में कि क्रिशी छेत्र और प्रात्मिक छेत्र चत्ति गड़के संदर में दोनों अलग-अलग है, अगर क्रिशी छेत्र की बात हो रही है, तो उसके अंतर काौन से छेत्र सम्मिलित होंगे फसल, पशुपालन, वानिकी और मचली उद्योग लेकिन प्रात्मिक छेत्र की बात होगी तो इन चारों में खना निवा मुद्खना भी शामिल हो जाता है तो ये चीज को हम समझ चुके हैं तो चलिए क्रिशी छेत्र और प्रात्मिक छेत्र के बारे में MCQ और उसकी समरी दो प्रात्मिक छेत्र है यही सबसे ज्यादा important है इसमें deep data पूसता है बागी इसके लावा जो दृतियक उद्योग छेत्र या सेवा छेत्र है सेवा छेत्र से तो उपर-उपर के ही question होते हैं और दृतियक छेत्र में ज्यादा चीज़े हैं नहीं तो इसलिए इसे हमको detail में द मंदि सत्य कथनों का चेहन करें प्रश्न मैंने इसी लिए बनाया है ताकि आप यह समझ सकें कि प्रश्न किस प्रकार के पूछे जाते हैं अब पहला कथन लिखा है वर्ष 2022-23 के लिए क्रिशी छेत्र की वरिद्धी दर 5.9 प्रतिशत अनुमानित है जिने answer पता है वो बिल 5.9 प्रतिशत अनुमानित है जो नोट्स बना रहे हैं जैसा statement लिखा हुओ है उसी statement का एक नोट्स बनाते जाएंगे इन वीडियो सीरीज से आपके केवल 4-5 पेश के नोट्स बनने हैं और उन 4-5 पेश से आप एक्जाम के 10 कोस्चन जरूर बना लेगे यदि आर्थिक की दर करशी छेतर की 2017-18 में रही है तो दूसरा कथन बिलकुल सही हो गया तीसरा लिखा है 18-19 में नियुनतम विर्द्धी दर तो तीसरा वाला तो हमारा वैसी ही गलत हो गया तो इसलिए हमारा केवल पहला और दूसरा सही है जो है option number C लेकिन एक बात का ध्यान देंगे पि पिछले के पिछले PST का मुझे याद नहीं है, suppose 2016-17, तो question कुछ इस प्रकार का था, कि 2016-17 में कृषी छेतर की वृद्धी दर रिनात्मक रही, जिसके प्रमु कारण क्या थे? तो जी हाँ, इसलिए मैंने तीसरे कथन में कारण लिखा है, कि 2017-18 में वृद्धी दर रिनात्मक रही, उसका मुख्य कारण है, फसलों के उत्पादन में कमी, जान रहेगा? कारण सहीं है, तीसरा जो कथन मैंने लिखा है, वो question क्या गौर्डिंग गलत है, लेकिन 2017-18 में कमी कमी का मुख्य कारण क्या है? कमी का मुख्य कारण है, फसलों के उत्पादन में कमी, तो ये प्रस्ण आ चुका है, इसलिए याद रखेंगे, तो एक प्रस्ण आपके तीन-तीन डेटा तयार कर रहे है, पहला डेटा क्या है? क्रिशी छेतर की वृद्धी दरकित्ती है, 5.93 कब इरणात्मक रही, 2,070 अरणात्मक रही, कितिनी रही? मैं आपको समरी बताऊंगा, वहां हम देख लेंगे, और कमी रहने का मुख्य कारण क्या है? फसलों के उत्पादन में कमी, इस प्रकार से हम M.C.Q. देखेंगे, आपका पूरा इसमे अनालिस होगा और त्यारी होते जाएगे. चलिए, अगले प्रश्ण में आते हैं. अगला प्रश्ण हम से क्या कह रहा है? सोलवा प्रश्ण हम से ये कह रहा है कि 36 गड़, आर्थिक सरवेक्षण के अनुसार, 2000, 22-23 के अनुसार, राज्य सकल, घरिलोत, पाद्मे, ग्रिशी, शित्र के अंतर है. अब इस प्रकार के प्रश्ण में, यदि आपको डेटा याद भी नहीं है, तो आपकी किस्मत अच्छी है, बाकी कहीं भी 17-18 नहीं दिया है. तो इसलिए सहीं हो सकता है. तो 17-18 में रिनात्मक रही और रिनात्मक याद रख लेंगे. कितनी रही? माइनस 10.9 सुन्य पर अधिक सर्वेक्षन 2022-30 के नुसार, राज्य के सकल घरिलोत पाद में, 16-17 से 22-30 क्रिशी वृध्धी दर किस वर्स अधिक्तम रहा और किते प्रतीशत रहा? तो न्यूंतन तो हम देख लिए हैं, कब रहा? 2017-18 में रहा. माइनस 10.9 सुन्य प्रतीशत. अगर अधिक्तम की ब दो आठ प्रतीशत. जान रहेगा जी? आगे चलते हैं. अभी इन सारे डेटा को मैं आपके लिए समराइज भी कर दोगा. तो आपके लिए बेनिफिट भी हो जाएगा, कुछ लोग इंतजार कर रहे होंगे, समरी पहले बता दीजिए, लेकिन नहीं, एक तो प्रश्न समझ जीरूरी है, कैसे ब्रश्न पूछे जा रहे हैं, और उसके अलावा आप कुष्चन देखेंगे, समरी देखेंगे, चीजों को बार-बार देखेंगे, बार-बार नोट डाउन करेंगे, तो आपकी जो डेटा का कलेक्शन है मेमोरी में, वो कही ने कहीं स्ट्रॉंग होगा चलिए आगे चलते हैं, अगला देखेंगे चुष्चन नंबर अठारा, हम से क्या कह रहा हैं, यह कह रहा है, तो प्रात्मिक छेत्र की विर्द्धी दर कित делать प्रतीशा घांगे, चलिए आगे चलते हैं, अगला कुष्चन देखेंगे, question number 19 question number 19 हम से क्या कह रहा है question number 19 हम से ये कह रहा है कि 36 और एक्षण 2022 देश के नुसार प्रात्मीक छेत्र में किस वर्ष वृद्धी दर रिणात्मक रही आप से simple question वर्ष का भी पोच सकता तो वर्ष तो आप पहले याद रखिए second priority data और रिणात्मक वाले question तो पूछे ही जाते sorry तो रिणात्मक वाले question तो आपको याद रखना ही है तो प्रात्मीक छेत्र की वृद्धी दर किस वर्ष से रिणात्मक रही तो प्रात्मीक छेत्र की वृद्धी दर 2018-19 में रिनात्मक रही है तो 2018-19 sorry 2018-19 में नहीं प्रात्मिक छेत्र की भी वृद्धी धर उसी साल रिनात्मक रही है जिस साल क्रिसी छेत्र की रिनात्मक रही है अब वो है 2017-18 तो 2017-18 दोनों option में है लेकिन सही answer है आपका क्या minus 4.35% तो याद रहना साल है जिस वर्स आपका क्रिसी छेत्र का रिनात्मक है 17-18 उसी वर्स आपका प्रात्मिक छेत्र का भी रिनात्मक है देख चलिए आगे चलते हैं अगला प्रश्न देखते हैं question number 20 question number 20 हमसे क्या कह रहा है चतिज़गर राज्य आर्थिक सवरिक्षण 22 के नुसार सकल घरिलूत पाद में 16-17 से 22 तक प्रात्मिक छेत्र में व्रिद्धी दर किस वर्स अधिक्तम रहा और कितने प्रतीशत रहा तो किस वर्स अधिक्तम रहा तो याद रखना है प्रात्मिक छेत्र का व्रिद्धी दर व्रिद्धी दर रणात्मक है 17-18 और अधिक्तम उसके जस्ट पहले है 16-17 लेकिन प्रात्मिक छेत्र की हम बात करेंगे तो उसका व्रिद्धी दर व्रिद्धी दर बी 11.21 प्रतीशा जान रहेगा एक तैसा लिंक बनाई है चीजें आपको याद रहे इसका थोड़ा सा सम्मरी देख लेते हैं आपके लिए रिवाइज हो जायाएगा कृषी छेत्र प्रात्मिक छेत्र प्रात्मिक छेत्र आप इसका स्क्रीन्शॉट ले सकते हैं मैं पिछे कर जाता हूं स्क्रीन्शॉट आप असानी से इसका ले सकते हैं क्या लिखा हुआ है अगर विद्धी दर 22 तेज के लिए क्रिशी छेत्र का पूछेगा तो कितना रहेगा 5.93 परसेंट लेकिन अगर प्रात्मिक छेत्र के लिए पूचेगा तो 7.75 परसेंट अगर विद्ध आपको याद रखनी है ना याद रखना आपकी जरूरत है तब ही एक्जाम में आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं चलिए अब ये तो हम क्रिशी छेत्र और प्रात्मिक छेत्र को देख लिए लेकिन इसके उप छेत्र भी है आपके फसल पसुपालन वानिकी मचली पालन और खनने वा उत्खनन जिसके अंतरगत तीन महत्तपूर्ण रहे हैं हम उन्हें ही देखे लिए तो चलिए अब इनके उप छेत्रों के बारे में देखते हैं फिर आपको उप छेत्रों की भी सारी समरी में आपको बता दूगा देफिकर रही है चलिए अगला देखते हैं क्या लिखा वाच 30-30 से अरेक्षन दो हजार 22-30 के नुसार खनन एवं उद्खनन छेत्र की वरिद्धीदर 2019-20 में रिणात्मक रही यह कितने प्रतीशत थी एक तो देखिए आपका इस कोस्चन में फिर से दो डेटा कवर हो रहा है खनन एवं उद्खनन छेत्र की वरिद्धीदर रिणात्मक कब रही 2019-20 में रिणात् मग रहा कितने प्रतीशत रहा तो answer option number c minus 2.18 प्रतीशत देखा है खनन उद खनन minus 2.18 प्रतीशत कब 2019 प्रतीशत चले अगला question देखते हैं अगला question हमारा question number 22 हम से क्या कह रहा है question number 22 हम से ये कह रहा है चत्तिकराथिक सर्वेक्षण दो हजार 22-23 के अनुसार खनन उद खनन चेत्र की सरवाधिक वरिद्धीदर किस वर्स रही और कितने प्रतीशत रही तो ये डेटा तो आपके लिए important भी हो जाता है और जरूरी भी हो जाता है क्योंकि खनन ये उद खनन की वरिद्धीदर सरवाधिक जो है वो इसी साल के लिए है अर्था 2022 के लिए ही है कितना है 10.74 प्रतीशत जान रहेगा तो दो डेटा एक साथ एक डेटा हपका दो कोश्चन का काम कर दिया कि 2022 के लिए खननन उद खनन की वरिद्धीदर कित्ती है 10.74 प्रतीशत किस साल सरवाधिक रही यही वाला सरवाधिक है 2022 के लिए 10.74 प्रतीशत जान रहेगा जी सरल हो गया यह आपकी लिए चलिए आगे चलते हैं अगला कोश्चन देखते हैं कोश्चन नंबर 23 हम से क्या कह रहा है कोश्चन नंबर 23 हम से यह कह रहा है चलिए नोट डाउन करते चलेंगे जीनें पता है आंसर वो कमेंट बॉक्स पे बिलकूल आंसर भी शियर कर सकते हैं चलिए अगला दिखते हैं कोश्चन नंबर 24 हम से क्या कह रहा है कोश्चन नंबर 24 हम से यह कह रहा है कि 36 गर राथिक सर्वेक्षन 2022-23 के अनुसार फसल छेत्र में रणात्मक वरिद्धिदर 2017-18 में रही यह कितने प्रतीशत रही तो दो डेटा आपका एक साथ इस कोश्चन में कवर हो रहा है कि फसल छेत्र की वरिद्धिदर रणात्मक किस वर्स रही तो फसल छेत्र की वरिद्धिदर कब रही 2017-18 में रही और कितने प्रतीशत रही तो माइनस 18.7 तीन प्रतीशत आप्शन नमबर एक कितना माइनस 18.7 तीन प्रतीशत नोट डाउन करते चलेंगे तेक है चलिए अगला कोश्चन देखते हैं अगला कोश्चन हमसे क्या कह रहा है कोश्चन नमबर 25 हमसे ये कह रहा है कि चत्रगाड आर्थिक सरवेक्षन के अनुसार फसल छेत्र में सरवाधिक वृधिदर 2018.19 में रही और यहा कितने प्रतीशत रही तो 2018.19 में रही पहला डिटाट आपको ही याद रखना है फसल छेत्र के वृधिदर किस साल सरवाधिक है 2018-19 में सरवादिक है और यहां कितने प्रतिशद रही तो आपको याद रखना है इसका आंसर है चवदा दसमलो तीन एक प्रतिशद अब यहां दो option सेम हो गया copy paste में manage कीजिए वो answer तो है ही नहीं तो हमारा सही answer क्या है option number C 14.3 एक प्रतिशद देख चलिए आगे चलते हैं अगला question देखते है question number 26 question number 26 हम से क्या कह रहा है question number 26 हम से यह कह रहा है कि चत्तिगड़ आर्थिक सरवेक्षण के अनुसार वानिकी में वृद्धी दर 2017-18 में रणात्मक रही यह कितने प्रतिशत थी तो 17-18 में रणात्मक रही है पहला डेटा तो आपको यही याद रखना है कि चत्तिगड़ आर्थिक सरवेक्षण के में वानिकी छेत्र की जो वृद्धी दर है कब रणात्मक रही है 2017-18 में और यह कितने प्रतिशत रही है minus 8.09 प्रतिशा कितने प्रतिशत रही है minus 8.09 प्रतिशा एक डेटा बढ़ते जाएगा जैसे जैसे वीडियोज आते जाएगे question not deep होते जाएगा डेटा बढ़ते जाएगा तो proper note down करते चलिए फिर से कह रहा हूँ boring लग सकता है यह डेटा लेकिन अगर आपको परिक्षा में number score करने है तो आर्थिक सर्वेक्षण महत्पूर्ण है चलिए अगला question देखते है अगला question हमसे क्या कह रहा है question number 27 question number 27 हमसे यह कह रहा है चत्तिकर आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार 2022-23 के लिए वानिकी छेत्र की विरिद्धिदर कितने प्रतिशत है इस साल के लिए मतलब 22-23 के लिए तो सहीं आंसर है आपका option number A 4.5 प्रतिशत 4.5 प्रतिशत इस साल में वानिकी छेत्र की विरिद्धिदर है तो यह proper note down करते चलेंगे ना चलिए आगे चलते हैं अगला question देखते हैं question number 28 question number 28 हम से क्या कह रहा है question number 28 हम से यह कह रहा है कि चत्र करण अर्थिक सरेक्षण 2022-23 के अनुसार पशू पालन छेत्र की विरिद्धिदर कितने प्रतिशत अनुमानित है तो इस साल के लिए 22-22 के लिए जो पसू पालन छेत्र की विरिद्धिदर है वो कितनी है 4.58% है ठीक है चले अगले question में आते है अगला question हम से क्या कह रहा है question number 29 question number 29 हम से यह कह रहा है चत्रिक अर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार परस 22-23 के लिए मचली पालन छेत्र की विरिद्धिदर कितने प्रतीशत अनुमानित है तो इस साल याने 22-23 के लिए मचली पालन छेत्र की विरिद्धिदर है 7.09% जान रहेगा जी मचली पालन या मचली उद्योग छेत्र की विरिद्धिदर है 7.09% चलिए, अगले question को देखते हैं, अगला question, question number 30, question number 30 हम से क्या कह रहा है, कि 36 आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 की अनुसार, वानिकी छेत्र की वृद्धीदर सरवाधिक 2018 में रही, यहां कितने प्रतीशत थी, तो पहला data तो यही याद रखना है कि वानिकी छेत्र की वृद्धीद सरवाधिक कब रही, 2018 में रही, और यहां कितने प्रतीशत है, तो आपको याद रखना है 10.24, 10.24 नहीं, इसका सही आंसर है, option number 1, 11.24 प्रतीशत, वानिकी छेत्र की वृद्धीदर सरवाधिक कब है, 2018 और कितने प्रतीशत है, 11.24 प्रतीशत, एक चलिए, आगे चलते हैं, अब मैं, ये तो मेरे साब से जो महत्रपुर्ण कोश्चन बन सकते हैं, इन में से जो भी हम अभी क्रिशी प्रत्मीक छेत्र के कोश्चन देखें, आप मान के चलिए, कोश्चन नमबर 15 से 30 तक हमने देखा है, लगबख 16 कोश्चन हम देखें, इन 16 कोश्चन में 11-12 किया है, तो आप इस टेवल को बिलकुल ध्यान रख सकते हैं, स्क्रीन शॉट ले लीजिए, और इस स्क्रीन शॉट को डेली देखते रहिए, जहां-जहां संभव है, हर टॉपिक में नहीं हो पाएगा, ये राजकी आए और कुछ छेतर तक संभव है, तो जहां तक संभव मैं आपको बढ़िया इसका एक समरी बना के जरूर दूँगा, एवन जो हमारा ये पूरा चल रहा है, पूरा वीडियो सीरीज खतम होने के बाद, जितने भी कोश्चन है और ये सारा डेटा, सबका पीडियप भी आपको अवेलेबल हो जाएगा, पीडियप बिलकुल गिडिया पूजा जाएगा, इस साल के लिए तो स्ब इम्पोर्टंट है, देखिए यहाँ जो मैंने यलो रंग से किया है, यलो खलर से जो मैंने किया है वह आपके लिए most important है, वह आपको बढ़ना ही है, जो white है, जैसे कि आपने देखा होगा पशू पालन, मचली पालन का सरवादिक और नियुनतम का question मैंने नहीं बनाया इसके पीछे मुझे लगता है उतना important नहीं है लेकिन फिर भी summarized way में मैंने आपको उसका data दे दिया है तो आप उसे जरूर देखिए उतना important नहीं है लेकिन जो यहाँ yellow से yellow color में है वो आपके लिए most important है तो अगर फसल छेत्र की बात होगी तो वृधी दर किता है? 6.53 percent इसका वृधी दर सरवादिक कब था? 18.19 में कितना था? 14.31 प्रतीशत वसल छेत्र का वृधी दर नियुनतम कब था? 17.18 में था, कितना था? minus 18.73 percent वही अगर पशुपालन छेत्र की बात होगी तो बाइस तेस के लिए विद्धी दर चार दसम्लों पांच आठ प्रतीशाथ सरवाधिक कब था अटरा उन्नेश कितना था एकश दिसम्लों चैदो प्रतीशाथ कितना था सुन्य दसम्लों एक चार प्रतीशाथ वही वानिकी छेत्र में इस साल की बात होगी तो चार दसम्लों सुन्य पांच प्रतीशाथ सरवाधिक कब था? 18-19, कितना था? 11.2-4 प्रतिशत, नियुनुतम कब था? 2078, कितना था? माइनस 8.9 सुन्य प्रतिशत, मचली पालन 7.9 सुन्य प्रतिशत, सरवाधिक 17-18, कितना? 21-34, नियुनुतम 21, कितना? 2.4 प्रतिशत, पर ये उतना इंपोर्टेंट नहीं है, मैंने पहले बताया, खनने मुद्खनन शेतर की बात होगी तो इस साल के लिए 10-74 और यही सरवाध है, याद होगे होगा अभी तक, तो 22-23 में सरवाधिक था, 10-74 नियुनुतम कब था? 19-20 में कितना? माइनस 2.8 प्रतिशत, तो मैं आपके लिए बिलकुल यहाँ पर हड़ जाता हूँ, इसे मिटाल भी देता हूँ, आप फिर से इसका स्क्रीन शॉट ले सकते हैं, तो यह ह है हमारा क्रिशी छेतर से संबंदित, क्रिशी अम प्रात्मी क्षेतर संबंदित संपूर्ण डेटा, तेक, मैं चाहूंगा ऐसे ही वीडियो का हमारा लेंट रहे, I think 25-30 मिनट जितना भी इस वीडियो को हो गया है, यहाँ पर मैं इसे रोक रहा हूँ, इसके बाज सीधा हम दितियक उद्योग छेतर और सेवा छेतर, दोनों को एक साथ देखेंगे और उसके अगले वीडियो में योगदान को देखेंगे, तो इस प्रकार जो राजकी आयसे हमारे सारे बनने वाले कोस्चन हैं, टॉपिक्स हैं, वो कबर हो जाएंगे, तो आसे छोटे-छोटे वी कोई भी डाउट को क्लियर कर सकते हैं, तो वीडियो में बने रहिए, अगले वीडियो में मिलते हैं, दितियक उद्योग छेतर और सेवा छेतर की संपूर्ण जानकारी के साथ, देखिए ये राजकी आई ही इंपोटेंट है ना, इसके बाद के चैप्टर याने पूरे एक चैप्टर में 5-6 कोश्चन ही बनेंगे, यानि आप मान के चलिए 100 कोश्चन में आपके 60-65 कोश्चन आपके केवल एक ही चैप्टर के हैं, बाकी बचे कोश्चन आपके 9 चैप्टर के, ठीक हैं, तो इसलिए यही इंपोटेंट है, इसको ज़्यादा फोकस करता है, चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, जम कर त्यारी कीजिए, थैंक यू